डियर नाइन्थ क्लास, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे एंड स्टडी कंटिन्यू कर रहे होंगे। तो देखिए आज हम क्या करेंगे, कल तक हम कर रहे थे the story of village Palampur. जो ये हमने स्टोरी की है विलेज पालमपुर की, यह हमने लगभग हाफ कर ली थी। हम क्या कर रहे थे, हम बता रहे थे कि प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ या फिर जो पालमपुर में फार्मिंग ही क्यों की जाती थी, इसके रीजंस बताए जा रहे थे। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए हम कहाँ हैं, इस पार्ट में है। It is important to increase the area under irrigation. ये बहुत ज़रूरी है क्या करना, अपना एरिया लाना कहाँ, इरिगेशन के बीच में। अभी तक हमने पढ़ा था मल्टीपल क्रॉपिंग, कि मल्टीपल क्रॉपिंग क्या होती है। मल्टीपल क्रॉपिंग हमने रीड की थी कि मल्टीपल क्रॉपिंग मेनली क्या होती है कि एक ही फार्मिंग लैंड पर, एक ही एरिया पर टू और मोर क्रॉप्स का प्रोडक्शन करना। ठीक है, नेक्स्ट हम कर रहे हैं, you have seen that one way of increasing production. हमने देखा एक तरीका प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने का, कहाँ से देखा, मल्टीपल क्रॉपिंग के कंसेप्ट से। द अदर वे, और जो दूसरा तरीका है प्रोडक्शन इंक्रीज़ करने का वो क्या है, मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स को यूज़ करेंगे तो जो प्रोडक्शन है अपने आप ही बढ़ जाएगा। फॉर हायर यील्ड, ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड करने के लिए। अब यील्ड होता क्या है, यील्ड के बारे में पढ़ते हैं कि यील्ड क्या चीज़ होती है। तो yield is measured as crop produce on a given piece of land. Yield क्या होता है, क्रॉप का प्रोडक्शन करना एक पीस, एक लैंड पर। कब किया था, during a sing during a single season. क्या करना, क्रॉप का प्रोडक्शन करना एक ही लैंड पर एक ही सीजन में। ठीक, till nineteen sixties the seed used in cultivation. 1960 तक जो सीड्स थी कल्टीवेशन के लिए यूज़ होती थी, क्या करने के लिए, ट्रेडिशन मेथड से, तो ज़्यादा यील्ड नहीं हो पाती थी। क्या था कि जब फार्मिंग लैंड अब हमने कर दी, अब फार्मिंग लैंड, अब सीड तो अपने आप ग्रो होएंगी ना, हार्वेस्ट हम कब करेंगे क्रॉप को, जब वो पूरी तरह ग्रो हो जाएगी। अब क्या है, हमने जल्दी से जल्दी प्रोडक्शन करने के लिए, मल्टीपल क्रॉपिंग करने के लिए पेस्टिसाइड्स और केमिकल्स का यूज़ करते हैं। या फिर अब पहले साधारण तरीके की क्या होती थी, सीड्स यूज़ होती थी, फिर लोग क्या करने लगे, ट्रेडिशनल तरीक़ों से क्या करने लगे, इरिगेशन करने लगे। इरिगेशन क्या होता है, सिंचाई। उसके बाद अब लैंड को और उपजाऊ बनाने के लिए, फर्टाइल बनाने के लिए लोगों ने क्या यूज़ किए, काउ डंग यूज़ किया। ठीक है, काउ डंग यूज़ करते थे, उसे क्या करते थे, एज अ मैन्योर यूज़ करते थे। मैन्योर का मतलब और क्या था देखो, पहले लोग क्या करते थे, क्या यूज़ करते थे, सीड्स वगैरह काउडंग यूज़ करते थे। काउडंग से क्या करते थे, एज अ मेन्योर यूज़ करते थे काउडंग को। क्या करते थे, प्रोडक्शन करने के लिए काउडंग को मिट्टी में यानी कि सोइल में मिला देते थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन पॉसिबल हो पाए। अब क्या था, 1960 के बाद एक ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, ठीक है। इसके जो ग्रीन रेवोल्यूशन है ना, ग्रीन रेवोल्यूशंस ने फार्मर को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। फार्मर्स के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा टाइम था जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया। अब क्या है, ग्रीन रेवोल्यूशन 1960 में स्टार्ट हुआ तो इंडियन फार्मर ने क्या किया, वीट और राइस कल्टीवेट करना शुरू कर दिया। किनके द्वारा, एच why we seeds के द्वारा। एच why we seeds क्या होती हैं, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, यानी कि जो सीड्स की वैरायटी को बढ़ा दिया जाता है, यानी कि जो सीड्स है जल्दी से जल्दी क्या हो जाती है, सीड्स की प्रोडक्शन हो जाती है। अब देखिए, compare to the traditional seed, जो पहले यूज़ होती थी सीड्स, उनसे अगर हम एच why we seed का कंपैरिजन करें तो क्या होगा, एच why we seed जल्दी से जल्दी ग्रो हो जाएगी। As a result the small piece of land would now produce for larger quantity of food grains. अब क्या है, एक छोटा सा लैंड का पीस भी क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा फूड ग्रेन्स क्या कर सकता है, ग्रो कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो सकता है। H V, H Y V seeds बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं किस चीज़ का, water H Y V seeds में बहुत यूज़ होता है, और केमिकल फर्टिलाइज़र का भी क्या है, इसमें यूज़ काफ़ी मांगा जाता है। पेस्टिसाइड्स भी इसमें ही इंक्लूड होती हैं। High yields were possible only from combination of H Y V seed, irrigation, chemical fertilizer और पेस्टिसाइड। अब क्या है, जो एच why we seeds का प्रोडक्शन या फिर एच why we seeds का अगर हमें प्रोडक्शन करना है तो क्या है, हमें इनका कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है, एच why we seeds का, इरिगेशन का, केमिकल फर्टिलाइज़र का और पेस्टिसाइड्स का। अब फार्मर्स कहाँ के, पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी के पहले ऐसे थे जिन्होंने क्या किया, फार्मिंग मेथड्स ये जो एच why we seeds वाले हैं इन्हें यूज़ किया। अब मैंने आपको बताया फार्मिंग कैसे की इन्होंने, इस कॉम्बिनेशन से की कि केमिकल फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड्स और एच why we seeds सबके सहयोग से हो जाए। In Palampur the yield of wheat grown from traditional variety, Palampur में क्या था, पुराने तरीक़ों से जब फार्मिंग की जाती थी तो वो थर्टीन हंड्रेड के जी ही कर पाते थे, लेकिन जब इन्होंने एच why we seeds का यूज़ किया तो क्या हुआ, इनका जो प्रोडक्शन है लगभग थर्टी टू हंड्रेड के जी हो गया। तो देखो कितना इंक्रीजमेंट आया। तो ये थी ट्रेडिशनल सीड्स में और एच why we seeds में डिफरेंसेस। क्लियर हुआ I hope आपको, ठीक है। तो कल हम क्या करेंगे, जो इसका नेक्स्ट टॉपिक है will the land sustain, ये क्या करेंगे, रीड आउट करेंगे। इतने आप ये जो मैंने आपको चैप्टर करवाया है इसे समझिए, ठीक है। Thank you and have a nice day.